हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 10.1 करेंगे, चैप्टर 10 mensuration, क्वेश्चन नंबर 10 देखेंगे। The perimeter of a regular pentagon is 100 centimetre, how long is its each side. तो उसकी प्रत्येक साइड की हमें लंबाई बतानी है। तो हम जानते हैं कि ये हमारा एक pentagon है। pentagon में कितनी साइड्स होती हैं? One two three four five, ठीक है, फाइव साइड होती हैं किसमें? pentagon में। तो हम लिखेंगे पैरामीटर, हम जानते हैं पेरीमीटर ऑफ pentagon क्या होता है, five multiply by side, right. तो इक्वल के नीचे इक्वल का साइन लगाएंगे। हमें क्या दिया हुआ है, perimeter of a regular pentagon is hundred centimetre. तो पेरीमीटर ऑफ pentagon के नीचे हम क्या लिख लेंगे, हंड्रेड सेंटीमीटर, और फाइव के नीचे फाइव क्रॉस साइड। तो हमें निकालना क्या है, how long is its each side, हमें साइड निकालनी है इसकी। अब हम देखेंगे कि साइड के साथ हमारा फाइव लिखा हुआ है, इस हम फाइव को हटाएंगे तभी तो साइड आएगी। तो ये फाइव किस में लिखा है, मल्टीप्लाई में लिखा है। मल्टीप्लाई में जो चीज़ लिखी होती है वो कहाँ आ जाती है, इक्वल के नीचे, यानी कि हंड्रेड अपॉन फाइव ये हो जाएगा इज इक्वल टू साइड। अब हम इसे कट कर देंगे, पाँच दूनी दस, जीरो, तो twenty centimetre is equal to side. तो साइड हमारी कितनी आ गई इसमें, ट्वेंटी सेंटीमीटर, और यही हमसे पूछा है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि साइड हमारी ट्वेंटी सेंटीमीटर हो गई। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।